आतंकवाद एवं नक्सलवाद एक सिक्के के दो पहलू। किसी देश में नीति, सुरक्षा एवं सौहार्दपूर्ण व्यवस्था ही वहाँ की प्राथमिकता होती है। समाज में सहयोग, एकता एवं विकास को ध्यान में रखकर ही नियम विनियम बनाए एवं निभाए जाते हैं। मानव कल्याण, वैज्ञानिक प्रगति, प्रतिस्पर्धात्मक सहयोग जैसे तत्व ही राष्ट्र की एकता और स्थायित्व का निर्माण करते हैं। वर्तमान समय में तथा पिछले कुछ दशकों में समाज में एक विचलन को देखा जा रहा है, जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आतंकवाद एवं राष्ट्रीय स्तर पर नक्सलवाद का रूप है। यह किसी भी राष्ट्र की आंतरिक तथा बाह्य सुरक्षा के लिए घातक है। आतंकवाद अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हिंसा द्वारा संचालित संगठन है, जो बारूद एवं बंदूक से तख्तापलट, आतंकी विस्फोट कर सामाजिक व राजनीतिक व्यवस्था का ह्रास करते हैं। नक्सलवाद इसी का दूसरा रूप है, जो कि किसी राजकीय क्षेत्र के अंतर्गत पहले तीर, धनुष, कुल्हाड़ी से संचालित थी, परंतु वर्तमान में अवैध हथियारों की उपलब्धता से इनके हाथ मजबूत हो गए हैं। आतंकवाद में आईएसआईएस, सिमी, हिजबुल, अलकायदा जैसे संगठनों ने बम बंदूक से समाज के सामाजिक ताने बाने के साथ राजनैतिक तख्तापलट एवं आर्थिक पक्षों को प्रभावित किया है। यही कार्य नक्सलवाद द्वारा भारत के ओडिशा, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड जैसे राज्यों में देखने को मिलता है, जिनकी बलि वहां के राजनेता, जनता तथा सैनिक समूहों को चढ़ना पड़ता है। ये दोनों संगठन कार्य रूप में एक जैसे हैं, बस इनका प्रभाव क्षेत्र अलग अलग है, पर इसे भारत जैसे देश की आंतरिक एवं बाह्य सुरक्षा के लिए प्रमुख चुनौती है, क्योंकि इनकी कोई विचारधारा नहीं होती। ये हिंसा, अव्यवस्था क्यों उत्पन्न करते हैं, इनकी मांग क्या है, ये किस तरह का शासन चाहते हैं, समाज में किस तरह के सुधारों के लिए इस तरह के कार्यों को अंजाम देते हैं, इनकी कोई स्पष्ट विचारधारा नहीं है। कभी कभी सुनने में आता है कि समाज में समता स्थापित करना चाहते हैं, आर्थिक असमानता को पाटना चाहते हैं, रोजगार के अभाव में हथियार उठाए हैं। कई बार तो सिर्फ पेट पालने के लिए इन संगठनों से जुड़ने की खबरें सुनाई देती है। सच्चाई जो भी हो, इस तरह के संगठन से न देश का हित है न संगठन का। जब तक ये संगठन समाज में सरकार के माध्यम से, विभिन्न गैर सरकारी संगठनों के माध्यम से व्यक्तिगत रूप से अपनी समस्याओं को सामने नहीं रखेंगे, समाधान ढूंढना मुश्किल होगा। सरकार के लिए नक्सलवादी को ढूंढना उतना ही मुश्किल होगा, क्योंकि दिन में ये खेतों में काम करते हैं, रात में हथियार उठा लेते हैं। सरकार द्वारा इनके लिए पुनर्वासन, खेती, कौशल विकास जैसे कार्यों के द्वारा मुख्य धारा में लाने का प्रयास किया जा रहा है। साथ ही साथ इन्हें सुरक्षा भी प्रदान की जा रही है। व्यक्तिगत तौर पर प्रत्येक व्यक्ति को सहयोगात्मक व्यवहार अपनाते हुए प्रत्येक स्तर पर इनकी मदद करनी चाहिए, नहीं तो मानव अपने ही निर्मित समाज को अपने हाथों से नष्ट कर देगा। धन्यवाद। जय हिंद।